Imlie अपने पति के साथ एक छोटे से किराए के कमरे में रहती थी। Imlie का एक बेटा था जिसका नाम बंटी था। उसका पति Vir कुछ भी काम नहीं करता था, सारा दिन घर पे पड़ा रहता था। Imlie छोटे मोटे काम करके अपना और अपने घर का गुजारा करती थी। एक दिन उसकी Vir से बहस हो जाती है। तू निकल जा इस घर से और अपने बेटे को लेकर जाना। मैं कहाँ जाऊंगी जी, आप मुझे घर से क्यों निकाल रहे हैं? तू कहीं भी जाके मर, मेरा तुझसे कोई वास्ता नहीं है। Imlie अपने बेटे बंटी को लेकर घर छोड़ देती है। माँ, मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है, मुझे कुछ खाने को दो। कहाँ से दूँ बेटा तुझे खाने के लिए, मेरे पास तो पैसे भी नहीं है। चल तू रुक, मैं कुछ इंतजाम करती हूँ खाने का। Imlie उधर इधर देखती है लेकिन उसे कुछ समझ नहीं आता वो अपने बेटे को क्या खिलाए। बंटी बेटा, तुम इस पेड़ के पास रुको, मैं थोड़ी देर में पैसे कमा कर लेकर आती हूँ। अब Imlie काम की तलाश में निकल जाती है। तभी वो सामने कुछ औरतों को ईंटें उठाते हुए देखती है। उसके आंखों में चमक आ जाती है। साहब, मुझे यहाँ पे कुछ काम मिलेगा? मेरा बेटा बहुत भूखा है, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। तुम ये देख रही हो, यहाँ पे औरतें ईंटें उठाने का काम करती है, अगर तुम ये काम कर सकते हो तो करो। मैं ये काम कर लूंगी साहब। अब Imlie ईंटें उठाने लगती है। थोड़ी देर बाद काम खत्म करके Imlie सेठ से कहती है, मालिक सारा काम हो गया, अब मुझे आप पैसे दे दीजिए, मेरा बच्चा भूखा बेटा है। हाँ ये लो पैसे। Imlie पैसे लेकर अपने बेटे बंटी को खाना खिलाती है। बंटी जल्दी करो, शाम होने से पहले हमें तुम्हारे मामा के घर पहुंचना है। अब शाम को Imlie अपने भाई के यहाँ पहुंच जाती है। भैया, मेरे पति ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया, मेरे पास रहने को कोई ठिकाना नहीं था, इसलिए मैं यहाँ चली आई। Imlie, इसमें कहने की क्या बात है, यह घर तुम्हारा भी है। तभी जिंटू की पत्नी ट्विंकल वहाँ पे आती है। सुनो Imlie, यहाँ पे सिर्फ कमाने वाला मेरा पति है, इसलिए तुम जल्दी से जल्दी अपना रहने का आशियाना ढूंढ लो। मैं तुम्हें यहाँ पे ज्यादा दिन नहीं रख सकती हूँ। भाभी आप फिक्र मत कीजिए, मैं कुछ दिनों के लिए यहाँ पे रहूंगी। मैं जानती हूँ शादी के बाद मायका पराया हो जाता है। मैं कुछ दिनों बाद अपने बेटे को लेकर यहाँ से चली जाऊंगी। ठीक है, अपना जल्दी काम ढूंढो। अब Imlie सुबह से शाम उधर से इधर भटकती रहती है। कई दिन गुजर जाते हैं, Imlie को कोई काम नहीं मिलता है। एक दिन Imlie काम की तलाश में निकलती है। तभी रास्ते में एक बूढ़ी औरत चक्कर खा के गिरने वाली होती है, लेकिन Imlie उसे बचा लेती है। तुम कौन हो बेटी, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने मुझे गिरने से बचा लिया। माँ जी, मैं एक अबला औरत हूँ, मेरे पति ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया। मेरा एक छोटा बच्चा है, मैं काम की तलाश में हूँ। बेटा अब तुम समझो तुम्हारे दुखे के दिन चले गए। मैं तुम्हें एक ऐसी जगह ले जाऊंगी जहाँ पे बहुत सारी औरतें काम करती है, वो भी तुम्हारी तरह दुखी है, तुम्हें वहाँ पर जाके बहुत अच्छा लगेगा। अब Imlie विमला के साथ जाती है, वो उसे अपने साथ अपने घर लेकर आती है। देखो बेटा, यहाँ पे कितनी सारी औरतें काम कर रही है, ये भी तुम्हारी तरह परेशान है। तुम चाहो तो तुम यहाँ पे रह सकती हो, ये एक नारी संस्था है। ये सुनकर Imlie बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और अगले दिन वहाँ पे खुशी खुशी रहने लगती है।